हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लेके आया एक बजट फ्रेंडली स्कूटी। जी हाँ दोस्तों, मैं लेके आया हीरो की प्लेजर। ये एक बजट फ्रेंडली स्कूटी भी है, साथ ही साथ एक परफॉर्मेंसदार भी स्कूटी है। तो चलिए आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्लेजर के बारे में, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये रहा प्लेजर का लुक। जी हाँ दोस्तों, ये नॉर्मल प्लेजर नहीं, ये है प्लेजर XTEC। यहाँ पे XTEC की बैजिंग दी गई है। ये रहा इसका फ्रंट साइड। यहाँ पे आपको दो एलईडी बार में देखने को मिलेगा, एक डीआरएल साथ ही में एक मेन लाइट। मैं आपको करके दिखाता हूँ अपर डिपर में। ये रहती है इसकी स्विच, इसे मैं इग्निशन को ऑन करता हूँ। तो यहाँ पे भी स्टार्ट करने पे मेन लाइट जलता है भी, डीआरएल जल रहे हैं, साथ ही में यहाँ पे डिपर का भी ऑप्शन दिया गया है। उसी के साथ में यहाँ पे एक यूनिक से मिरर मिल जाते हैं जो कि सिल्वर फिनिश में आते हैं। साथ ही में यहाँ पे हमें फ्रंट ब्रेक, इधर साइड में लेफ्ट साइड में हमें रियर ब्रेक मिल जाते हैं। उसी के साथ में जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे हेलोजन इंडिकेटर मिलते हैं, साथ ही में क्रोम फिनिश में थोड़ी सी स्टाइलिश ग्रिल टाइप से मिल जाता है। यहाँ की बात करें तो थोड़ा सा एयर वगैरह जाने के लिए यहाँ थोड़ी सी स्पेस मिल जाती है। यहाँ पे नंबर प्लेट्स के लिए ऑप्शंस दिए गए हैं। ये गार्ड, प्रोटेक्शन गार्ड मिल जाता है जो। उसी के बाद में जैसे ही मैं इधर बात करूँ तो यहाँ पे एफआई की बीजिंग मिल जाती है, जबकि यहाँ लिखा हुआ है प्रोग्राम्ड एफआई। अब जैसे ही मैं फ्रंट साइड में आता हूँ तो यहाँ पे हमें रिफ्लेक्टर के साथ में सॉकर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे हमें सी एट का टायर मिल जाता है जो कि नब्बे सौ दस तिरपन जे लिखा हुआ है। जैसे मैं प्लेजर के साइड लुक की बात करूँ तो यहाँ पे हमें आई थ्री एस की बेजिंग मिल जाती है। साथ ही साथ ये रहा इसका साइड लुक जो कि एक काफ़ी अच्छा लुक प्रोवाइड करता है। उसके बाद में सबसे पहले मैं यदि बात कर लूँ इसके डैशबोर्ड की, तो यहाँ पे हम इग्निशन जैसी ऑन करते हैं तो यहाँ पे लाइट्स पूरी ऑन हो जाती है। उसके बाद में ये जो माल फंक्शन की लाइट है, इंजन की लाइट है, ये ऑन करने के बाद ऑफ ऑटोमेटिकली हो जाती है। यदि मैं सेल्फ मार के आपको दिखाऊं, हाँ, प्लेजर में एक अच्छा खासा फंक्शन दिया हुआ है। यदि आप Side Stand लगाए हुए हैं तो स्टार्ट नहीं होगी स्कूटी। मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। ये ब्रेक मैंने प्रेस किया, सेल्फ दबा रहा हूँ, नहीं हो रही है स्टार्ट, क्योंकि यहाँ पे Side Stand की लाइट ऑलरेडी आई। जैसे ही मैं यहाँ से Side Stand को ऊपर करता हूँ, उसके बाद में यहाँ पे Side Stand की लाइट चली गई। अब मैं ब्रेक के साथ में जैसे स्कूटी स्टार्ट करूँगा तो ऑन होने के बाद स्कूटी ऑन हो गई। माल फंक्शन या फिर इंजन लाइट की यहाँ से वार्निंग लाइट हट चुकी है। उसी के साथ में यहाँ पे हमें आई थ्री एस का फंक्शन देखने को मिल जाता है। इधर साइड में हमें लाइट्स अपर एंड डीपर के ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पे इंडिकेटर का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे हमें सेल्फ का ऑप्शन दिया गया है, ये थ्रॉटल, यहाँ पे हमें हॉर्न की प्लेसमेंट, इंडिकेटर्स। अब जैसे ही मैं नीचे की बात करूँ तो यहाँ पे कुछ पॉकेट्स दिए हुए हैं। उसके बाद में आप जैसी प्लेजर में नीचे साइड में आएंगे तो यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है, जो कि एक जो कि एक स्कूटी के लिए बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे जैसे आप देखेंगे तो एक यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाता है आपको। यदि मैं पॉसिबल हो तो ज़रूर दिखाऊंगा।
यहाँ पे थोड़ा सा वायर वगैरह यदि आप फ़ोन चार्ज कर रहे हैं अंदर, अंदर रखते हैं तो यहाँ पे होल्डिंग वायर वगैरह होल्डिंग या थोड़ा सा नॉर्मल चीज़ होल्डिंग कर सकते हैं आप वहाँ पे। यदि आप इसके साइड की बात करूँ मैं तो यहाँ पे हमें फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है, साथ ही में यहाँ पे वार्निंग भी दी हुई है फिल्टर्स की। यदि मैं प्लेजर XTEC की ओवरऑल लेंथ की बात करूँ तो सत्रह सौ उनसत्तर एम एम की इसमें ओवरऑल लेंथ मिल जाती है। विड्थ की बात करूँ तो 704 एम एम की विड्थ मिलती है। यदि मैं हाइट की बात कर लूँ तो ग्यारह सौ इकसठ एम एम की इसमें हाइट मिल जाती है। साथ ही में यदि मैं व्हील बेस की बात करूँ तो बारह सौ अड़तीस एम एम का इसमें व्हील बेस मिलता है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लूँ तो एक सौ पचपन एम एम का इसमें हमें ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। यदि मैं इसके कर्ब वेट की बात करूं तो 104 से लेके 106 केजी तक का इसमें कर्ब वेट रहता है, जो कि एल एक्स वेरिएंट में 104 और जेड एक्स प्लस वेरिएंट जो मैं लेके आया हूं इसमें 106 केजी का रहता है। यदि मैं इसके लोड कैपेसिटी की बात करूं तो 130 केजी का इसमें लोड कैपेसिटी दिया गया है। यदि मैं इसके इंजन की बात करूं जो कि 110 सीसी का रहता है, उसकी मैक्सिमम पावर की बात कर लूँ तो सिक्स के डब्ल्यू का रहता है। साथ ही मैं मिनिमम टॉर्क की बात करूँ तो 8.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क रहता है। मुझे इसके बूट या फिर सीट को ऑपरेट करना है तो यहाँ पे स्विच लगाना पड़ता है, उसके बाद में सीट या फिर बूट ओपन हो जाता है। यहाँ पे हमें लाइट देखने को मिलता है जो कि नाइट के लिए नाइट विजिबिलिटी काफ़ी हद तक अच्छी कर देता है। उसी के बाद में यदि मैं इसके फ्यूल की बात करूँ, फ्यूल टैंक कैपेसिटी के, तो 4.8 लीटर का इसमें फ्यूल टैंक दिया गया है। अब जी फ्रेंड्स, स्कूटी के तो इंजन प्लस परफॉर्मेंस की बात तो हो गई, साथ ही साथ अब मैं इसके रियर की बात करूँ तो यहाँ पे हमें स्टॉप लैम्प के साथ में इंडिकेटर्स मिलते हैं, साथ ही में नंबर प्लेट की प्लेसमेंट, सबसे नीचे में हमें रिफ्लेक्टर देखने को मिलता है, इधर साइलेंसर कवर, साथ ही में इधर फुटरेस्ट भी देखने को मिलती है। फ्रेंड्स यदि मैं सर्विस की बात करूं तो बी एस सिक्स में B S four, B S three के मुताबिक काफ़ी हद तक सर्विस रेशियो बढ़ा दिया गया है, जो कि सबसे फर्स्ट सर्विस यदि आप स्कूटी जैसी लेते तो सबसे पहले 500 से 700, दूसरी 3000, फिर जैसी मैनुअल में जो दिया रहता है उसके बाद में कंपनी भी जो प्रीफर करती है उस हिसाब से सर्विस कराने पे स्कूटी की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रहती है और साथ ही में आपको चलाने में भी काफ़ी हद तक मज़ा आएगा। यदि मैं बात करूं कंक्लूजन की, यदि आपके घर में कोई लेडी है जो हल्की स्कूटी चलाना चाहता है उसके लिए 110 सीसी में प्लेजर एकदम बेस्ट ऑप्शन रह सकता है। यदि आप थोड़ा सा हेवी लोड कैपेसिटी की जाना चाहते हैं आप इससे अपर मॉडल में जा सकते हैं, 125 सीसी में भी जा सकते हैं, लेकिन 110 सीसी में प्लेजर एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। साथ ही साथ यदि मैं इसके एवरेज की बात करूँ तो 60 प्लस कंपनी क्लेम करती है इसका एवरेज। यदि उसके बाद में भी मैं बात करूँ एक लुक की, साथ ही में एक सिटी ड्राइव की, तो एकदम कंफर्टेबल प्लेजर XTEC है ये, नॉर्मल प्लेजर नहीं है, एक प्लेन प्लेजर भी आती है, ये सबसे टॉप मॉडल प्लेजर XTEC है, जिसमें आपको जैसे आप पीछे में देखेंगे तो बैक, तो साथ ही में आप बैक रेस्ट भी मिल जाता है, जो कि दो लोग की राइड के लिए कंफर्टेबल साबित हो सकती है, प्लेजर हो सकती है, नहीं होती ही है। यदि आप भी चाहते हैं एक बेस्ट बजट फ्रेंडली गाड़ी तो बिल्कुल आप प्लेजर की तरफ जा सकते हैं, एकदम परफॉर्मेंस गाड़ी है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं, पसंद आई हो तो वीडियो को give a thumbs up, channel में नया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।